Hello friends, welcome to Abhilasha's kitchen. मैं अभिलाषा शर्मा, अभिलाषा किचन में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम पुदीने का शरबत बनाने जाएँगे। यह शरबत गर्मी में बहुत ही रिलैक्सेबल होता है। इसे पीने से बहुत ही ताजगी आती है और यह हमारी सेहत के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। इसे बनाने में समय भी बहुत ही कम लगता है और यह बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनाया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम देखते हैं कि पुदीने का शरबत किस तरीके से बनाया जाता है। तो पुदीने का शरबत बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप पुदीने को अच्छी तरीके से पानी से धो करके सुखा के लिया था और इस तरीके से मैंने इनकी एक एक पत्ती को पुदीने की डंठल से अलग कर लिया है। यहाँ पर मैंने एक नींबू लिया है। पाँच छोटे चम्मच यहाँ पर मैंने चीनी की ली है। आप चीनी अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आधा चम्मच सिका हुआ जीरा पाउडर, आधा चम्मच काला नमक। अगर आपको सिंपल नमक की और आवश्यकता हो तो आप सिंपल नमक भी ले सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम बनाते हैं पुदीने का शरबत। पुदीने का शरबत तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें हम पूरा पुदीना डाल देंगे। और हमने जो यहाँ पर पाँच छोटे चम्मच चीनी के लिए हैं वो भी हम डालेंगे। जीरा डाल देंगे, काला नमक डालेंगे और इसमें हम आधा कप पानी का डाल देंगे जिससे कि ये ग्राइंड अच्छे से हो सके। और लास्ट में हम इसमें अब नींबू डाल देंगे और अब हम इसे मिक्सी में चला लेंगे। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने पुदीने का एक फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लिया है, यानी कि हम, हमने पूरे पुदीने को अच्छे से पीस लिया है। अब हम इस पुदीने को छान लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा बाउल लिया है और इस बाउल में हम सारे पुदीने को डाल देंगे। और ये जो पुदीने का पेस्ट बचा है इसको हम एक बार फिर से मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे ताकि पुदीने का पूरा जूस अच्छी तरीके से निकल सके। तो इसके लिए हम इसमें आधा कप पानी और डालेंगे और इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने पुदीने को दोबारा से पीस लिया है। अब हम एक बार इसे खोल के देखेंगे। देखिए, इसका बहुत ही अच्छा पेस्ट दोबारा भी बन करके तैयार हुआ है। अब हम इसे एक बार फिर से इसे छान लेंगे और इससे हम अच्छी तरीके से अब एक चम्मच की हेल्प से दबा करके पूरा जूस निकाल लेंगे।
तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर पुदीने का शरबत बन करके बिल्कुल तैयार है। आप इसमें मीठा और खट्टा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यह शरबत गर्मी में बहुत ही आरामदायक है। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए यहाँ पर मैंने ग्लासों को ऑलरेडी डीप फ्रीजर में सिर्फ़ एक मिनट के लिए रख दिया था। और अब हम इसमें थोड़ी सी आइस क्यूब डालेंगे। आपको जिस हिसाब से ठंडा पसंद हो, आप उतनी आइस क्यूब डाल लें। और अब हम ग्लास के एक चौथाई भाग में शरबत डालेंगे। और बाकी के हिस्से में हम पानी डालेंगे। और हम ग्लास में नींबू के स्लाइस लगा देंगे। देखिए, बहुत ही शानदार पुदीने का शरबत बन करके तैयार है। तो फ्रेंड्स, आप पुदीने का शरबत बनाइए और मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगी। और हाँ फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करके बताएँ कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लग रही हैं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.
Screen के बीच में जो मेरी फ़ोटो आपको दिख रही है, उस पर क्लिक करके मेरे चैनल अभिलाषा किचन को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यह बिल्कुल फ्री है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.